हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका Exam Study With Sangeeta में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय संविधान से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लोकसभा के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। दोस्तों, ये भारतीय संविधान का पार्ट तीस है और लोकसभा का पहला पार्ट है। यदि आपने भारतीय संविधान के इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। सभी पार्ट आपके आने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट साबित होंगे। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। स्टार्ट करते हैं लोकसभा से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है? क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है? राइट आंसर है ऑप्शन बी लोकसभा। अगला क्वेश्चन है, भारत में लोकसभा का प्रतिनिधित्व करता है। क्वेश्चन आपके सामने पूछा जा रहा है कि भारत में लोकसभा का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया जाता है? आप कह सकते हैं किसका प्रतिनिधित्व करता है। सही आंसर है ऑप्शन सी भारतीय जनता का। ठीक है, भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? भारतीय जनता का। भारतीय संविधान के अनुसार लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है। देखिए, आपसे कह रहा है ये कि किस अनुच्छेद में, ठीक है, आपसे अनुच्छेद पूछा रहा है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, यानी कि अनुच्छेद इक्यासी और तीन सौ इकतीस, इन दोनों में ही भारतीय संविधान के लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किए गए हैं। मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? सही आंसर है पांच सौ। ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। इकतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या, लोकसभा की अधिकतम अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की गई है? देखिए, रेलवे के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखिएगा। इकतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन डी पांच सौ पैंतालीस। पांच सौ पैंतालीस। लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? ये क्वेश्चन देखिए रेलवे, उत्तराखंड पीसीएस और एसएससी में पूछा गया है कि लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है। राइट आंसर है पांच सौ बावन। पांच सौ बावन। और इकतीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा अधिनियम द्वारा कितनी निर्धारित की गई थी? पांच सौ पैंतालीस। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित कर सकती है? वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित कर सकती है? राइट आंसर है ऑप्शन डी पांच सौ तीस। कितने? पांच सौ तीस।
वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में अपने कितने प्रतिनिधियों को निर्वाचित कर भेजती है? राइट आंसर इसका ऑप्शन ए 19। ठीक है, वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में अपने कितने प्रतिनिधियों को निर्वाचित कर भेजती है? आंसर है 19। राष्ट्रपति आंग्ला भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन भी है ये। सही आंसर है ऑप्शन दो, ऑप्शन ए यानी कि दो। राष्ट्रपति दो आंग्ला भारतीय समुदाय के प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है। ये क्वेश्चन एसएससी रेलवे में पूछा गया है और बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? क्वेश्चन है वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? राइट आंसर है 545। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है 545। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में आंग्ला भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को किस अनुच्छेद के तहत मनोनीत करता है? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको अनुच्छेद बताना है कि ये कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में आंग्ला भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को अनु, किस अनुच्छेद के तहत मनोनीत किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 331। लोकसभा में आंग्ला भारतीय समुदाय से दो भारतीय मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? एग्जाम रिलेटेड क्वेश्चन है ये, एग्जाम में पूछा गया है और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। भारत के राष्ट्रपति को ये शक्ति है दोस्तों कि वह लोकसभा में आंग्ला समुदाय से दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? सीजीपीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया ये। लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? राइट आंसर है जनसंख्या के आधार पर। किस पर? जनसंख्या के आधार पर लोकसभा में राज्यों को सीटें आवंटित की जाती हैं। वर्तमान में लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है। वर्तमान में लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है। सही आंसर है ऑप्शन सी 1971 की जनगणना के अनुसार। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस ईस्वी सन में किया गया था? एसएससी में क्वेश्चन पूछा गया है ये। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस ईस्वी सन में किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन बी 1972 में। कब किया गया? 1972 में। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? क्वेश्चन है, लोकसभा में राज्यवार राज्यवार सीटों का आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? सही आंसर है ऑप्शन बी 2026 ईस्वी तक। यह क्वेश्चन बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार के होते हैं? लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार के होते हैं? आंसर है ऑप्शन ए, एकल सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र होते हैं ये। लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र से कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, साढ़े सात लाख। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? अनुसूचित जाति और एवं अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन ए 131। कितनी है इनकी संख्या? 131। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे? राइट आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ बावन में। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन ए चांदनी चौक। कौन सा है? चांदनी चौक। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? रेलवे में क्वेश्चन पूछा गया 2004 में। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए लद्दाख। कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन सी सातवां तथा इकतीसवां। ठीक है, सातवां तथा इकतीसवां संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों प्रदेशों के प्रतिनिधि चुने जाते हैं। क्वेश्चन है, लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि चुने जाते हैं। सही आंसर है ऑप्शन ए प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा। किसके द्वारा? प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा। राष्ट्रपति लोकसभा के दो सदस्यों को निम्न का प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता है। तो देखिए सही आंसर है इसका ऑप्शन ए एंग्लो इंडियन है ये लोग। कौन है ये व्यक्ति? एंग्लो इंडियन। रेलवे में क्वेश्चन पूछा गया है। लोकसभा में निम्नलिखित में से किसके लिए स्थान आरक्षित है? लोकसभा में निम्नलिखित में से किसके लिए स्थान आरक्षित है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी, इनमें से सभी, यानी कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और आंग्ला भारतीय वर्ग, इन सभी के लिए लोकसभा में स्थान आरक्षित है। क्वेश्चन नंबर 27, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। देखिए बार बार ये क्वेश्चन रेलवे में, एसएससी में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन बी 25 वर्ष। ठीक है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? देखिए ऑप्शन देखिएगा जब भी एग्जाम में आप इस प्रकार का क्वेश्चन देखें, ये नहीं कि सीधा उत्तर प्रदेश देखा और आंसर लगा दिया, महाराष्ट्र देखा आंसर लगा दिया, आंध्र प्रदेश देखा आंसर लगा दिया। सभी की सीटें आपको याद होनी चाहिए।
कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? राइट आंसर इसका ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। कौन भेजता है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से लोकसभा की कितनी सीटें आती हैं दोस्तों? 80 सीटें भेजता है, 80। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? देखिए, राज्य दिए हैं और उनके लोकसभा में स्थान दिया है कि कहां पर कितनी सीटें हैं। ये इनकी सीटें दी हुई हैं, सीटें कि किस राज्य से कितनी सीटें हैं लोकसभा की। तो आपको बताना है कौन सा सही नहीं है। तो मैं आपको बताता हूं सही आंसर। इसका सही आंसर है option B, option B Assam. Assam से लोकसभा में तेरह सीटें नहीं है, लेकिन बाकी याद रखिएगा आंध्र प्रदेश से पच्चीस सीटें हैं, पंजाब से तेरह, पश्चिम बंगाल से बयालीस। तो फिर असम से कितनी सीटें हैं लोकसभा में? तो ध्यान रखिएगा असम से लोकसभा में है चौदह सीट, यानी कि तेरह नहीं है, एक ज्यादा है, चौदह सीटें हैं। किस राज्य का लोकसभा एवं Rajyasabha में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? किस राज्य का लोकसभा एवं Rajyasabha में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? सही आंसर है दोस्तों इसका उत्तर प्रदेश। किसका? उत्तर प्रदेश। देखिए उत्तर प्रदेश में लोकसभा की अस्सी सीटें हैं और Rajyasabha की इकतीस सीटें हैं, ठीक है, इकतीस, थर्टी वन। झारखंड क्षेत्र से लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या क्या है? देखिए आप जिस स्टेट में एग्जाम देने जाएंगे वहां ये इसी प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। झारखंड जाएंगे तो झारखंड की लोकसभा की सीटें पूछ सकता है, मध्य प्रदेश जाएंगे तो मध्य प्रदेश की लोकसभा की सीटें पूछ सकता है, ठीक है। तो झारखंड क्षेत्र से लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो ये है दोस्तों चौदह। कितनी है? चौदह, यानी कि ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म का लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं? अच्छा क्वेश्चन है, इसी प्रकार के क्वेश्चन में Rajyasabha में भी लगाए थे। निम्नलिखित राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं? यदि सीटें आपको याद हैं तभी आप इस प्रकार के क्वेश्चन का आंसर लगा सकते हैं। सही आंसर है ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश तथा राजस्थान। देखिए आंध्र प्रदेश तथा राजस्थान में दोनों में लोकसभा की समान सीटें हैं और कितनी हैं? पच्चीस हैं दोनों में, ठीक है, पच्चीस पच्चीस सीटें हैं। चलिए, उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त लोकसभा में किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश के अलावा लोकसभा में किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? राइट आंसर है इसका option B, option B Maharashtra और पश्चिम बंगाल। देखिए पश्चिम बंगाल में लोकसभा की सीटें कितनी हैं? बयालीस, फोर्टी टू हैं। कितनी? फोर्टी टू। और महाराष्ट्र में है फोर्टी एट, यानी कि अड़तालीस। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, वर्तमान में किस राज्य का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? एसएससी में क्वेश्चन पूछा गया है और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। कितनी है सीटें? अड़तालीस। उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? राइट आंसर है ऑप्शन सी महाराष्ट्र में। किसमें है? महाराष्ट्र में। दोस्तों आज का प्रैक्टिस सेट यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।